युहन्ना की तीसरी पत्रे मुझ प्राचीन की ओर से उस प्रिये गयूस के नाम जिससे मैं सच्चा प्रेम रखता हूँ हे प्रिये मेरी यह प्रार्थना है कि जैसे तु आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे ही तु सब बातों में उन्नति करे और भला चंगा रहे क्योंकि जब भाईयों ने आकर तेरे उस सत्य की गवाही दी जिस पर तु सच्मुच चलता है तो मैं बहुत ही आनंदित हुआ मुझे इस से बढ़कर और कोई आनंद नहीं कि मैं सुनू कि मेरे लड़के बाले सत्य पर चलते हैं हे प्रिये जो कुछ तु उन भाईयों के साथ करता है जो परदेशी भी है उसे विश्वासी की नाई करता है उन्होंने मंडली के सामने तेरे प्रेम की गवाही दी थी यदि तू उन्हें उस प्रकार विदा करेगा जिस प्रकार परमेश्वर के लोगों के लिए उचित है तो अच्छा करेगा क्योंकि वे उस नाम के लिए निकले हैं और अन्य जातियों से कुछ नहीं लेते इसलिए ऐसों का स्वागत करना चाहिए जिससे हम भी सत्ते के पक्ष में उनके सह करमी हों मैंने मंडली को कुछ लिखा था पर दियुत्री फेस को उनमें बड़ा बनना चाहता है हमें ग्रहन नहीं करता सो जब मैं आऊंगा तो उसके कामों की जो वह कर रहा है सुधी दिलाऊंगा कि वह हमारे विशय में बुरी-बुरी बातें बगता है और इस पर भी संतोश ना करके आप ही भाईयों को ग्रहन नहीं करता और उन्हें जो ग्रहन करना चाहते हैं मना करता है और मंडली से निकाल देता है हे प्रिये बुराई का नहीं पर भलाई का अनुयाई हो जो भलाई करता है वह परमेश्वर की ओर से है पर जो बुराई करता है उसने परमेश्वर को नहीं देखा देमेत्रियुस के विशय में सबने वरण सत्य ने भी आप ही गवाही दी और हम भी गवाही देते हैं और तू जानता है के हमारी गवाही सच्ची है मुझे तुझ को बहुत कुछ लिखना तु था पर सियाही और कलम से लिखना नहीं चाहता पर मुझे आशा है के तुझ से शिगर भीट करूँगा तब हम आमने सामने बाचीत करेंगे तुझे शामती मिलती रहे यहां के मित्र तुझे नमस्कार कहते हैं वहां के मित्रों से नाम ले लेकर नमस्कार कह देना